ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। चलिए खबरों में आगे बढ़ेंगे। एक-दूजे के हुए सोनाक्षी सिन्हा और जहीर इकबाल, दोनों की रजिस्टर्ड मैरिज सोनाक्षी के बांद्रा के अपार्टमेंट में हुई है। परिवार और साथी करीबियों के बीच में दोनों ने रजिस्टर्ड मैरिज की। शादी के ठीक बाद मुंबई के दादर के एक रेस्टोरेंट में कपल का रिसेप्शन हुआ, जहां पर न्यूली वेड सोनाक्षी सिन्हा लाल साड़ी में सिंदूर लगाए पहुंची और कपल के करीबी सलमान खान टाइट सिक्योरिटी के साथ में देर से पहुंचे। वहीं अनिल कपूर, रेखा, काजोल, संजय लीला भंसाली, सायरा बानो समेत कई सेलेब्स भी रिसेप्शन में नजर आए। ये तीन तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। सोनाक्षी सिन्हा की शादी की पहली तस्वीर है, रिसेप्शन की दूसरी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं शादी के दौरान की, जहां पर लाल साड़ी और साथ ही सिंदूर, लाल सिंदूर में नजर आई सोनाक्षी सिन्हा। तीसरी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं जब सलमान खान पहुंचे थे रिसेप्शन में। कानपुर के बर्रा इलाके के जरोली फेस 1 में स्क्रैप गोदाम में भीषण आग लग गई। आग से गोदाम में रखी प्लास्टिक बोरियां जलकर खाक हो गई। दमकल की 7 गाड़ियों ने आग पर कंट्रोल किया और आग लगने की वजह फिलहाल अभी नहीं पता चल पाई है। ये तस्वीरें देखिए, आग काफ़ी ज़्यादा भयानक लगी थी और काफ़ी कड़ी मशक्कत के बाद में आग पर कंट्रोल किया गया, लेकिन आग कैसे लगी है अभी इसका पता नहीं चल पाया है।
नाला रोड, खुशी फर्नीचर, रुचि लॉन से पहले।
शाहजहांपुर पुलिस ने 4 वारंटियों को गिरफ्तार कर लिया है। थाना कटरा पुलिस ने उन्हें अलग अलग जगहों से गिरफ्तार किया है। इन वारंटियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया था, जिसके चलते कोर्ट ने वारंट जारी किया था। तो कोर्ट ने वारंट जारी किया था, जिसके बाद में अलग अलग इलाकों से इन चारों की गिरफ्तारी की गई है और इन पर कई मामले पहले से दर्ज हैं। मैनपुरी में पुलिस ने एनकाउंटर के बाद लड़की के अपहरण के आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। गोली लगने के बाद में पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर जिला अस्पताल में भर्ती कराया। एसओजी टीम और साथ ही थाना कुर्रा पुलिस ने ये कार्रवाई की है। आरोप के मुताबिक इटावा के रहने वाले इस आरोपी ने कन्या भोज के बहाने लड़की को घर में बुलाया, अगवा किया और उसके कब्जे से एक तमंचा, कई कारतूस और साथ ही मोटरसाइकिल बरामद की गई है।
पुलिस ने आत्मरक्षार्थ जवाबी फायरिंग की, जिसमें इसके पैर में गोली लगी है और इसको गिरफ्तार कर लिया गया है। इसको घायल अवस्था में अस्पताल भेजा जा रहा है। इसने पूरी घटना को, इस अपहरण की पूरी घटना को स्वीकार करते हुए पूरा घटनाक्रम बताया है। इसके बारे में और जानकारी की गई तो ये पहले से भी इसके अपहरण, छेड़खानी और SC/ST के मुकदमे इटावा में पंजीकृत हैं।
रायबरेली में करंट लगने से पति पत्नी की मौत हो गई। बताया जा रहा है कि भीषण गर्मी के चलते पत्नी पंखे को अपनी तरफ घुमा रही थी, तभी करंट की चपेट में आने से वो जमीन पर गिर गई। पत्नी के गिरने की आवाज सुनकर पास में सो रहा पति उसे बचाने के लिए दौड़ा, लेकिन अंधेरे के चलते वो गिर पड़ा। इसी तरह पति भी करंट की चपेट में आ गया और दोनों की मौत हो गई। नसीराबाद थाना इलाके का मामला है और हादसे में मौत की सूचना पाकर मौके पर पुलिस पहुंची और दोनों के शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। रायबरेली में गंगा घाट पर तीर्थ पुरोहितों की झोपड़ियों में भीषण आग लग गई। इस घटना में कई झोपड़ियां जलकर राख हो गई। स्थानीय लोगों ने कड़ी मशक्कत के बाद में आग पर कंट्रोल किया। सरेनी थाना इलाके का मामला है। UP RO ARO paper leak मामले में प्रिंटिंग प्रेस के कर्मचारी समेत 6 लोग गिरफ्तार किए गए। प्रयागराज से एसटीएफ ने गिरफ्तारी की है। 11 फरवरी 2024 को परीक्षा हुई थी। भोपाल की प्रिंटिंग प्रेस का कर्मचारी गिरफ्तार किया गया। बताया जा रहा है कि परीक्षा शुरू होने से पहले ही सोशल मीडिया में पेपर वायरल हो गया था। आरोप के मुताबिक प्रयागराज के Bishop Johnson girls school and college से पेपर आउट कराया गया था। कॉलेज में परीक्षा का काम देखने वाले शख्स ने पेपर आउट करा के गैंग को दिया था। इस मामले में कॉलेज के प्रबंधक और प्रिंसिपल की भूमिका की भी जांच हो रही है। जांच में सामने आया कि परीक्षा केंद्र से ही नहीं बल्कि प्रिंटिंग प्रेस से भी पेपर आउट हुआ था।